महाराज जी तो सबको एक सूत्र में बांधने वाले थे। हनुमान जी किस पार्टी के हैं बता सकता है कोई? तो महाराज जी का जवाब होता था सब एक, सब एक,
सबका मालिक एक। ये ये ये, ये।
सबका मालिक एक। बापू के बारे में कहते थे निस्वार्थ भाव से गांधी की तरह सेवा करो। महाराज जी का जो वातावरण है उसमें दूसरों के हित साधने वाले सब लोग माननीय हैं, सम्माननीय हैं और वो सब संत हैं जिन्होंने उड़िया बाबा और नीम करौली बाबा के दर्शन मेरे पिताजी को कराए थे सन बत्तीस हैं। बाबा बहुत जिद्दी थे, बाबा बहुत जिद्दी थे, बाबा हमारी बात नहीं मानते थे और बाबा जिद्दी थे, महाराज जी के हाथ में दे दी और महाराज जी इतना प्रेमपूर्ण भाव से सब खा गए, पूरा कलाकार पूरा का पूरा।
जी जी। पूरा का पूरा खा गए।
तो उस समय की परंपराएं उस कालखंड की यही थी कि संतों को सेठ लोग अपनी धर्मशालाओं में टिका के अपना बड़ा सौभाग्य समझते थे, बड़ा तो उस दिन उड़िया बाबा और नीम करौली बाबा दोनों आए थे।
अच्छा।
उन्होंने भुने हुए आलू और खिचड़ी बना के अपने हाथ से खिलाई थी उनको विश्वबंधु जी ने, पिताजी को भी पवाई थी।
वाह।
और वहाँ
जी जी जी।
महाराज जी पंथ, मठ और संप्रदाय से परे थे।
जी।
संप्रदायों में वाद संवाद होते हैं, दर्शन को लेके वाद विवाद होता है, द्वैत है, अद्वैत है, विशिष्ट अद्वैत है। अनेक अनेक विचारकों ने, संतों ने संप्रदायों को चलाया है। संप्रदायों के मूल मंत्र हुए हैं, झंडा हुआ है, डंडा हुआ है, वस्त्रों के रंग, वेशभूषा, श्रृंगार, ये सब महाराज जी इन सबसे परे थे। महाराज जी तो सबको एक सूत्र में बांधने वाले थे। कोई बता सकता है कि हनुमान जी किस संप्रदाय के हैं?
<laughs> सही बात है, सही बात है।
कोई बता सकता है उनको हनुमान जी किस पार्टी के हैं बता सकता है कोई? हनुमान जी तो बस राम के साथ हैं, एक एक ही जगह बंधे हुए हैं।
एक ही जगह बंदे,
तो महाराज जी इसीलिए जब ऐसे सवाल, ऐसे प्रश्न भक्त लोग अपनी जिज्ञासा बस या कौतूहल बस या ये कहीं अपनी चतुराई से महाराज जी के सामने रखते थे, तो महाराज जी का जवाब होता था सब एक, सब एक,
सबका मालिक एक। ये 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 भी जो साईं बाबा का एक वर्ड है।
सबका मालिक एक, सब एक। जी, सब एक, रूप अनेक, सब एक। किस वेशभूषा में कौन संत हैं फर्क नहीं पड़ता, उनकी वाणी क्या है, वो किस संस्कृति से आ रहे हैं, किस परिवार और कुल में परंपराओं में जन्म लिया है, फर्क नहीं पड़ता, संत तो संत हैं।
वो आपने एक दोहा सुना होगा, वृक्ष कबहु ना फल भकें, नदीन संचय नीर, परमारथ के कारण साधु धरा सरी।
नीर।
तो ये पूरे विश्व में जहाँ भी संत हैं वो तो मनुष्यों के उत्थान के लिए हैं। अपना उत्थान उनका उसी में है कि वो दूसरों को साध के चलें। शिरडी वाले साईं बाबा हो, महाराज जी बापू के बारे में भी अच्छे शब्द कहते थे।
जी, क्या कहते थे?
बापू के बारे में कहते थे, निस्वार्थ भाव से गांधी की तरह सेवा करो, निस्वार्थ भाव से गांधी की तरह सेवा करो। ये ये शब्द मेरे सुने हुए शब्द हैं।
मतलब महात्मा गांधी को बहुत मानते थे।
मानते थे, सम्मान से उनका नाम लेते थे कि उनका अपना कोई स्वार्थ नहीं, उन्होंने सेवा की, दूसरों के हित के लिए सेवा की, अपना जीवन दे दिया दूसरों के लिए। वहां क्या विचारधारा है, क्या प्रोग्राम कौन लेके चला है, ये तो बाकी लोगों के लिए चर्चा के विषय हो सकते हैं। भेद अभेद हो सकता है, मत हो सकता है, मतांतर हो सकता है। महाराज जी का जो वातावरण है उसमें दूसरों के हित साधने वाले सब लोग माननीय हैं, सम्माननीय हैं, और वो सब संत हैं, चाहे वो पूजा अर्चना करें या ना करें। हटियों को कोई कहता था महाराज जी मैं तो मैं नहीं मानता हूँ, मेरा मन नहीं लगता, मैं किसी की पूजा नहीं करता। बहुत बड़ा संत है, बहुत बड़ा संत है, योगी है, योगी है। कई बार तो लोग चिढ़ भी जाते थे उनसे, क्योंकि संभव है वो नास्तिक विचारधारा का हो, वो नहीं मानता है, लेकिन महाराज जी के लिए स्नेह उसके लिए भी उतना ही था। तो ये अद्भुत गाथाएं हैं महाराज जी की। यहाँ महाराज जी बहुत से संत और बहुत सी परंपराओं से विशिष्ट हो जाते हैं।
अच्छा, आपने हटी की बात की, हट वाले संतों से बात होती थी। मुझे याद आ रहे हैं आपके पिताश्री के गुरु सत्यार्थी जी, तो मैं चाहूँगा कि आप उनके हठ योग की चर्चा करें।
जी। बड़ा सौभाग्य है हमारे परिवार के ऊपर अनेक संतों की कृपा रही, निरंतर बनती रही।
आप चित्र देख रहे हो सत्यार्थी जी का।
और और कई कई रूप में कई संत आए, तो उन्हीं में एक सबसे पहले संत जिनकी हमारे परिवार पर कृपा रही वो हैं स्वामी विश्वबंधु सत्यार्थी जी, जिन्होंने उड़िया बाबा और नीम करौली बाबा के दर्शन मेरे पिताजी को कराए थे सन बत्तीस में। तो
देखिए, आज ऐसे सूत्रधार की बात हो रही है कि कोई न कोई रास्ता दिखाता है। कबीरदास ने क्या कहा साहब? गुरु गोविंद
गुरु गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपनो गोविंदियो बताए। तो हमारे अपने मानस में विश्वबंधु सत्यार्थी जी गुरु हैं और महाराज जी गोविंद हैं।
तो गुरु ने गोविंद से जोड़ा है।
जी।
और बहुत सी जब चर्चाएं होती हैं, निष्कर्ष निकलता है कि वो गोविंद गुरु में विलीन है और गुरु और गोविंद दो नहीं है, वो थोड़ा भ्रम है, कभी-कभी का भ्रम है। जैसे गोविंद गुरु के बारे में कहते हैं, बाबा बहुत जिद्दी थे, बाबा बहुत जिद्दी थे, बाबा हमारी बात नहीं मानते थे, और बाबा जिद्दी थे, सच बात है।
पूज्य सत्यार्थी जी के बारे में महाराज जी कहा करते थे।
सत्यार्थी जी जिद्दी थे, हाँ, लेकिन ये भी हमें मालूम है कि विश्वबंधु सत्यार्थी जी जब महाराज जी अलीगढ़ आए 1955 में, एक कथा है, और विश्वबंधु जी को पता चला तो गए सवा किलो कलाकंद लेके, और कलाकंद भरा हुआ पैकेट, कागज का पैकेट में मिलता थी ना सब मिठाई, महाराज जी के हाथ में दे दी, और महाराज जी इतना प्रेमपूर्ण भाव से सब खा गए, पूरा कलाकंद, पूरा का पूरा।
जी जी। पूरा का पूरा खा गए।
तो वो उन दोनों संतों में हठ भी है, जिद भी है और अपार प्रेम भी है।
हाँ।
अब इन रहस्यों को हम अपनी जिज्ञासा समझने की कोशिश करते हैं कि शायद फिर यही होता है कि महाराज जी कृपा होगी तभी समझ पाएंगे।
नहीं, पूज्य सत्यार्थी जी की समाध पर मुझे नमन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। आप एक चित्र देख रहे हैं, दादा भी खड़े हैं उसमें। आप सत्यार्थी जी ने किस तरह से, कहाँ पर मुलाकात हुई महाराज जी की?
आ, ये ये बात 1932 की है। विश्वबंधु सत्यार्थी जी वैष्णव संन्यास में आ चुके थे, उड़िया बाबा ने उनको संन्यास की दीक्षा दी थी।
नब्बे साल पहले की बात है, नब्बे साल पहले की। ये इसलिए बता रहा हूँ कि गुणा भाग भी अपना चलता जाए। जी, स्वागत है।
उनका जन्म स्थान जेवर एयरपोर्ट जहाँ बना है उसके पास नीम का ग्राम है। नीम का ग्राम में उनका जन्म हुआ था और वो अपने परिवार से विरक्त हो गए थे बहुत कम उम्र में ही, और उनकी शिक्षा दीक्षा खुर्जा में हुई थी और वो तिलक पाठशाला सिकंदरा में पढ़ाते थे। खुर्जा में एक सेठ जी की धर्मशाला में निवास करते थे। उस समय की परंपराएं उस कालखंड की यही थी कि संतों को सेठ लोग अपनी धर्मशालाओं में टिका के अपना बड़ा सौभाग्य समझते थे, बड़ा सौभाग्य।
जी।
तो वहीं दर्शन हुए और मेरे पिताजी भी वहाँ विद्यार्थी थे खुर्जा में। तो विश्वबंधु जी ने कहा कि पंडित जी शाम को आप आइए हमारे निवास पे और हम आपको महान संतों के दर्शन कराएंगे।
अच्छा।
तो उस दिन उड़िया बाबा और neem karoli baba दोनों आए थे। उन्होंने भुने हुए आलू और खिचड़ी बना के अपने हाथ से खिलाई थी उनको विश्वबंधु जी ने, पिताजी को भी पवाई थी और वहाँ से पहली भेंट हुई।
वाह।
और फिर समय समय पे जब महाराज जी विश्वबंधु जी फिर कालांतर में खुर्जा छोड़ के अलीगढ़ आ गए और अलीगढ़ में जो हमारा गांव है अलहदादपुर, वहाँ एक संस्कृत पाठशाला की स्थापना की। वो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी थे, असहयोग आंदोलन में भाग लिया, जेल गए, लेकिन बाद में सब कुछ छोड़ के वो सफ़ेद वस्त्रों वाले वैष्णव साधु हो गए थे संन्यासी, जो इंटर कॉलेज है ये उन्हीं की उन्हीं की पौधा लगाया हुआ है।
अच्छा। अब जो इंटर कॉलेज है पौधा लगाया हुआ।